नमस्कार दोस्तों। दोस्तों वो कहावत सुनी है आपने, ऐसा कोई सगा नहीं जिसको चीन ने ठगा नहीं। अब दोस्तों ये बात तो हम सब जानते हैं, चाइना का फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट के लिए उसने जो टेक्नोलॉजी ली है वो यूएस से चुराया है। वैसे ही सेमीकंडक्टर्स में भी जो कटिंग एज टेक्नोलॉजी आ रही है वो भी वो कंटिन्यूअसली यूएस से चुरा रहा है। पर दोस्तों जानने वाली बात यह है कि चाइना किसी को छोड़ता नहीं है, जिसके पास जो मिलता है वही चुरा लेता है। अब दोस्तों न्यूज़ ऐसी है कि चाइना ने भारत से भारत से उसका प्राइड, लैंड ऑफ मैंगोज कहा जाने वाला देश भारत, उसके मैंगो वेराइटीज, और वो भी ऐसे वैसे नहीं दोस्तों, दशहरी, केसर, अल्फोंसो, लंगड़ा, ये सब वैरायटी चाइना अपने देश में उगा रहा है। और ये पौधा भारत से ही लेके गया था। कुछ लोग तो कहते हैं कि नेहरू जी ने ही इसकी शुरुआत करवाई थी जब अपनी मैंगो डिप्लोमेसी उन्होंने की थी। दोस्तों इसके साथ देखने वाली बात यह है कि आज भारत से ज्यादा एक्सपोर्ट इन मैंगोज का चाइना कर रहा है। दोस्तों हमारे ही एक्सपोर्ट मार्केट को वो हमारा ही आम बेच रहा है। तो दोस्तों इसीलिए मैं कह रहा था ना, ऐसा कोई सगा नहीं जिसको जिसने चीन ने ठगा नहीं, तो कुछ वैसा ही है, जिसके पास जो मिलता है उससे वो वही चुरा लेता है। तो क्या है ये पूरा न्यूज़, क्या हुआ है, क्या कारण है जो हम चाइना से पिछड़ रहे हैं, और साथ ही साथ हमने क्या इम्प्रूवमेंट्स किए हैं और, और आगे क्या करना चाहिए, इन सभी आयामों पर आइए आज के वीडियो में चर्चा करते हैं। थोड़ी आवाज़ खराब है, प्लीज़ इसको बेयर कर लें, गला थोड़ा सा खराब है तो थोड़ी आवाज़ कर्कश लग सकती है। इससे पहले आगे बढ़े दोस्तों, Raksha Bandhan के लिए इस पावन अवसर पर हम आपके लिए डिस्काउंट लाए हैं। तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको UPSC Subscription मिल रहा है। Complete GS, CSAT test series है, सारे बैचेस का एक्सेस मिलता है, पावर पॉइंट से लेक्चर्स होते हैं, mains test series with evaluation मिलेगा, डेडिकेटेड डाउट सॉल्विंग सेशंस भी होते हैं। ये सब आपको बड़े ही अफोर्डेबल प्राइस से मिल रहा है। जब आप कूपन कोड के सी वन जीरो का इस्तेमाल कर रहे हैं तो निश्चिंत होकर कोड यूज़ करें के सी टेन और इस डिस्काउंट का फ़ायदा उठाएं। नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट में। तो न्यूज़ में क्या है? न्यूज़ में है दोस्तों जो चाइना का एक्सपोर्ट है मैंगोज का, जैसे दशहरी, जैसे चौसा, जैसे अल्फांजो, लंगड़ा, ये सब जो इंडियन वेराइटीज हैं वो हम जो हम दुनिया को एक्सपोर्ट करते हैं, ये आम अब चाइना एक्सपोर्ट कर रहा है और हमसे अधिक कर रहा है। और एक साल नहीं, पिछले दो सालों से कंटिन्यूअसली वो भारत के आम दुनिया को बेच रहा है। वो मार्केट जहां पे हमारा डोमिनेंस था, हमको हटा के आज चाइना एक्सपोर्ट कर रहा है। दोस्तों अगर आप देखें तो प्रॉब्लम इतनी बड़ी हो गई है कि ये दशहरी, चौसा, अल्फांजो, लंगड़ा जो हम खा रहे हैं आजकल, ये भी चाइना में उग के भारत के मार्केट में चाइना के आम घुस रहे हैं।
नाम वही है, दशहरी, चौसा, अल्फांसो, लंगड़ा। दोस्तों चाइना ने अगर आप देखें तो 2023 में 59.43 मिलियन डॉलर का आम एक्सपोर्ट किया है। इसमें फ्रेश आम भी हैं, ड्राइड आम भी हैं। इसी वर्ष में अगर आप देखें तो भारत ने 55.94 मिलियन डॉलर का आम एक्सपोर्ट किया, यानी कि भारत से अधिक करीबन सवा छः, साढ़े छः परसेंट अधिक आम चाइना ने एक्सपोर्ट किया है। 2022 में चाइना ने 61.91 मिलियन डॉलर का आम एक्सपोर्ट किया था। इंडिया का एक्सपोर्ट तब तो केवल 45.76 मिलियन डॉलर था। तो अब जानना है आखिरकार क्या चाइना ट्रेडिशनली mango export करता है? बिल्कुल नहीं। 1960s तक आम के बारे में किसी ने ना तो चीन में देखा था ना ही सुना था। कुछ सदर्न रीजन्स थे चाइना के जहां पे थोड़ा बहुत आम उग जाता था, लेकिन ऐसा हाई क्वालिटी वाला आम नहीं उगता था। तब नेहरू जी को यह ख्याल आया कि चाइना से रिश्ते क्यों ना सुधारे जाएं। जाओ एनलाई को उन्होंने अपनी मैंगो डिप्लोमेसी की शुरुआत की। 1950s की कहानी थी। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने 8 मैंगो के पौधे चाइना को एज अ गिफ्ट दिए, जिसमें 3 दशहरी के पौधे थे, 2 चौसा के, एक अल्फा, 2 अल्फांजो का और एक लंगड़ा का। अब दोस्तों चाइना ने तो ये रख लिया, लेकिन इसके आगे क्या होगा ये नहीं मालूम था। चाइना ने देखते ही देखते ह्यूज एक्सपर्टीज कर ली इन वैरायटी के अपने सॉइल पर। आज अगर आप देखें तो अल्फांजो, केसर, लंगड़ा वो अपने सदर्न प्रोविंसेस में, हैनान, यहाँ पे हैनान आइलैंड है और ये गुआंगडोंग है हांगकांग मकाऊ के पास, इन इलाकों में दोस्तों चाइना आज हमारे ही वैरायटी ऑफ आम को कमर्शियल स्केल पे उगाता है और इसको दुनिया भर को एक्सपोर्ट करता है। चाइना में आज दशहरी उग रहा है, हुस्नारा उग रहा है, हापुस अल्फांजो उग रहा है और ये सब दुनिया को एक्सपोर्ट कर रहा है। यहाँ तक कि भारत में भी चाइनीज आम घुस रहे हैं। कारण बड़ा सरल है दोस्तों, हमारे जो किसान हैं वो कई बार banned chemical, banned pesticide use कर लेते हैं, जिस वजह से हमारा आम विदेशी मार्केट में ठुकरा दिया जाता है। लेकिन चाइनीज लोग स्वयं ये आम ज़्यादा खाते नहीं हैं, वो एक्सपोर्ट के लिए ही इन आम को उगाते हैं। तो प्रॉपर प्रैक्टिसेस का फॉलो किया जाता है जो कि मैंगो के रिजेक्शन को बचाता है। दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखें तो एक बात हमें जाननी होगी कि सिर्फ चाइना ही हमारा कॉम्पिटिटर नहीं है। आज के समय में हमारे आम अन्य देश भी उगा रहे हैं। दोस्तों भारत जो है वो ओरिजिनल लैंड ऑफ मैंगोज है। हमको अब तक लीडर बन जाना चाहिए था दुनिया में mango exports में, क्योंकि हमारे यहाँ 1400 मैंगो वेराइटीज़ का ये ओरिजिनल लैंड है। यही ओरिजिनल कल्टीवेटर भारत रहा है। लेकिन चाइना ने हमारा आम चुराया। इसके सिवा पाकिस्तान और बांग्लादेश भी हमारे ही आम को दुनिया भर में एक्सपोर्ट कर रहे हैं।
आप देखिए जैसे फजली वेराइटी, इसको जीआई टैग मिला है लेकिन इसको बांग्लादेश उगाता है। वैसे ही रटौल बड़ा फेमस है, मेरठ वाले इलाके में ये आम उगता है, बड़ी खुश सुंदर इसकी खुशबू होती है, ये पाकिस्तान उगाता है। चौसा तो पाकिस्तान बोलता है मेरा ही आम है, हमारे यूपी में जबरदस्त चौसा उगता है, लेकिन पाकिस्तान बोलता है चौसा तो मेरा है। भारत आया था, मुशर्रफ आए थे तो वो भी अपने साथ चौसा लेके आया था। मैंगो डिप्लोमेसी, दुनिया को चौसा भेजता है, कहता है देखो हमारा आम है। यहाँ तक कि अगर आप वेस्टर्न कंट्रीज में जाएं, यूएस में, कनाडा में, उनके सुपरमार्केट्स में आप देखेंगे पाकिस्तान का झंडा लगा है और चौसा आम रखा है। वहाँ सब चौसा को पाकिस्तानी आम के नाम से जानते हैं, ओरिजिनली हमारा है। तो इस प्रकार से एक एक करके हमारे सारे वेराइटीज़ ये लोग हड़पना शुरू कर दिए हैं। आज भी हमारे आम देखिए एक्सपोर्ट होते हैं, यूएई में होता है, यूके में होता है, यूएस में होता है, कुवैत में होता है, कतर में होता है, लेकिन हमें बहुत कुछ अभी करना होगा। देखिए भारत में जो आम उगता है, यूपी में, आंध्र प्रदेश में, बिहार में, कर्नाटका में, तेलंगाना में, वेस्ट बंगाल में सबसे अधिक आम होता है। इसमें उत्तर प्रदेश में अगर आप देखें तो सबसे अधिक 25% टोटल मैंगो प्रोडक्शन अकेले एक राज्य यूपी में होता है। लेकिन अभी भी बहुत कमियां हैं, जैसे कि ट्रांसपोर्ट की कमी है, मेजर प्रॉब्लम है ट्रांसपोर्ट जो है स्मॉल फार्मर अवेल नहीं कर पाता, तो इस वजह से वो एक्सपोर्ट लिंकेज के लिए गोडाउन तक पहुंचाना, वहां से एक्सपोर्ट कराना, वो सुविधा नहीं है। दूसरी प्रॉब्लम है टेस्टिंग की। देखिए विदेशी मार्केट में जब आम जा रहा है तो उस पर दुनिया भर की टेस्टिंग होनी है, उस पर सैनिटरी फाइटो सैनिटरी बैरियर्स लग जाते हैं, जरा भी कुछ भी उसमें कीड़ा निकल गया या कोई भी पेस्टिसाइड का लेवल अधिक निकल गया, तो इसीलिए ज़रूरी है कि उसकी टेस्टिंग हो, इसके पहले उसे हम एक्सपोर्ट करें, तो वो फैसिलिटी होनी चाहिए। साथ ही साथ किसानों को हमें एजुकेट करना होगा कि कौन से केमिकल को ना यूज़ करें, कौन से पेस्टिसाइड को ना यूज़ करें, कैसे एक्सपोर्ट करना है तो मार्केट कैसे आइडेंटिफाई करें, कैसे इंटरलिंकेज हो। एपीडा का यहाँ पे बहुत बड़ा रोल होता है। अच्छी बात क्या है, हम सुधर रहे हैं। अगर आप देखें पिछले फाइनेंशियल ईयर की बात करें 2023-2024 की, तो उसमें हमारा मैंगो एक्सपोर्ट 60 मिलियन डॉलर पहुंचा था, जो पिछले पाँच सालों में सबसे अधिक है। इस साल की बात कर लें तो जनवरी से लेके मई तक के बीच में हमने करीबन 50 मिलियन डॉलर का आम एक्सपोर्ट कर दिया है। दोस्तों 2022 में पूरे साल में हमने इतना एक्सपोर्ट नहीं किया था जितना हमने केवल जनवरी से मई में अब तक कर दिया है। दोस्तों यहाँ पे कुछ चीज़ें जो हम सीख सकते हैं। गुजरात के अगर आप कच्छ में देखें तो केसर वेराइटी बहुत उगाया जाता है और यहाँ से आम ओमान, ऑस्ट्रेलिया, यूएस, यूरोप हर जगह एक्सपोर्ट भी होता है।
एक मेजर कारण है यहाँ पे किसान ऑर्गेनिक फार्मिंग कर रहे हैं जब बात होगी केसर की। इसके सिवा टेस्टिंग फैसिलिटी है, 280 टेस्ट के थ्रू इनका आम गुजरता है और इंश्योर करवाया जाता है कि किसी भी कारण से इनको रिजेक्ट ना किया जाए इंटरनेशनल मार्केट में। लेकिन अभी भी यहाँ पे इरेडिएशन इरेडिएशन फैसिलिटी नहीं है। वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप इरेडिएशन इरेडिएशन करवाते हैं आमों का, तो जो भी उसमें कीड़ा वगैरह है, लार्वा प्यूपा कुछ भी रह गया, अन्य कोई भी चीज़ है, तो वो सब ख़त्म हो जाते हैं, फर्दर ग्रो नहीं हो पाता है। तो वो बड़ा इंपॉर्टेंट है अगर आपको एक्सपोर्ट करना है अपने ऑर्गेनिक चीज़ों को। इस वजह से आपकी जो शेल्फ लाइफ है आम की वो भी बढ़ जाती है। तो ज़रूरी है इस प्रकार की फैसिलिटी भी हम लगवाएं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये कहानी आम की पसंद आई होगी। आम का सीज़न ख़त्म हो रहा है तो ज़रूरी था आपको ये बता दूँ आपका कौन सा फेवरेट वैरायटी है आम का, अवश्य बताएं। मुझे तो चौसा पसंद है। तो दोस्तों इससे पहले आगे बढ़े, याद दिला देता हूँ तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपके लिए हम Raksha Bandhan सेल रन कर रहे हैं, जिसमें आपको Freedom बैच हमने दिया है वो मिलेगा और बाकी सारे बैचेस भी आपको मिल जाएंगे। जो बैचेस देखना है एक साल तक आप देख सकते हैं, हिंदी में देखिए, English में देखिए, English में देखिए, मेंस टेस्ट सीरीज वैल्यूएशन देखिए, डेडिकेटेड डाउट सॉल्विंग सेशन है, लेक्चर विद पावर पॉइंट मिलता है, complete GS CSAT test series मिल रही है, सारे बैचेस का एक्सेस मिल रहा है इस अफोर्डेबल प्राइस पर। मेक श्योर आप के सी टेन कोड का यूज़ कर रहे हैं तभी आपको ये ऑफर मिलेगा। इसके सिवा दोस्तों मेरा करंट कैटलिस्ट कोर्स है, जिसमें होलिस्टिक तरीके से आपको हम Prelims और मेंस दोनों के लिए current affairs तैयार करवा रहे हैं। मेक श्योर आप इस बैच का हिस्सा बन जाएं, नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, जाके एनरोल अवश्य कर लें। बाकी Freedom बैच है हमारा 15 August को स्टार्ट हुआ है, जल्दी से जाएं, जाके जुड़ जाएं। बाकी English में, English में, हिंदी में भी हमारे बैचेस रन हो रहे हैं। आइकनिक सब्सक्रिप्शन अगर आप देखें तो इसमें आपको ऑफलाइन रिकॉर्डेड क्लास मिलता है, क्विक रिवीजन मॉड्यूल मिलता है, आंसर इवैल्यूएशन मिलता है, इंटरव्यू गाइडेंस मिल रहा है, आज का डाउट है, 20 GS PDF book है, आपको सब कुछ मिल रहा है। मेक श्योर आप के सी टेन कोड का इस्तेमाल कर रहे हैं। ऑप्शनल बैचेस आ चुके हैं, जल्दी से जाएं, जाके एनरोल कर लें।